हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों, मैं पी के मिश्रा आपका LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम Political Science का जो हमारा पहला चैप्टर है पावर शेयरिंग का last topic forms of power sharing करने वाले हैं। इस पे फाइव मार्क्स का भी क्वेश्चन आता है कि explain the major forms of power sharing in detail, ये फाइव मार्कर आएगा एंड इस पे वन मार्कर भी आते हैं क्वेश्चन। तो आइए देखते हैं कि what all is there in this topic today. आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं फॉर्म्स ऑफ पावर शेयरिंग। दोस्तों, सबसे पहले ये जो पावर शेयरिंग का कॉन्सेप्ट था, पहले लोग पावर शेयरिंग के कॉन्सेप्ट में बिलीव नहीं करते थे एंशिएंट टाइम में एंड मेडिवल टाइम्स में। पहले ये माना जाता था कि सबसे पहले हम ये देखते हैं कि the idea of power sharing, idea of power sharing has emerged in opposition to the notion of undivided political power. दोस्तों, आप लोगों ने emperor Ashoka, Ashoka the great, Ashoka the great के बारे में सुना है, आप लोगों ने अकबर द ग्रेट के बारे में सुना है। पता है आप लोगों को Ashoka the great ancient time के रहे हो या Akbar the great medieval time के रहे हो, ये अपने आप में सुप्रीम कोर्ट भी होते थे, पार्लियामेंट भी होते थे और प्राइम मिनिस्टर भी होते थे। यानी ये जो किंग्स होते थे या एम्परर्स होते थे, ये लॉ मेकिंग की सुप्रीम पावर इनके हाथ में होता था। ये सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस, सुप्रीम कोर्ट भी खुद ही होते थे और प्राइम मिनिस्टर भी खुद होते थे, राइट? यानी three in one. And for a long time, इसके पीछे रीजन भी है, for a long time it was believed that all polit-, all power of a government must reside in one person or group of persons located at one place. लोगों का यह मानना था कि जो भी पॉलिटिकल पावर है या जो भी पावर है वो शेयर नहीं किया जाना चाहिए, वो एक ही पर्सन के हैंड में होनी चाहिए या ग्रुप ऑफ पीपल के हाथ में होनी चाहिए जो एक ही जगह रिजाइड करते हो। इसका रीजन भी था। इसका रीजन क्या था, आइए देखते हैं। इसका रीजन ये था, it was felt that if the power to decide, यानी डिसीजन मेकिंग की पावर अगर शेयर कर दी जाती है तो क्या होगा, it would not be possible to take quick decisions and implement them और इन्फोर्स देम। इसका रीजन भी था, जो एंशिएंट टाइम में यह माना जाता था कि जो भी पावर है।
वो एक ही वन हैंड में ही कॉन्सेंट्रेटेड होनी चाहिए। उसका रीज़न यही था कि लोगों का यह मानना था कि अगर पावर शेयर किया जाएगा तो जो भी डिसीजंस हैं उनको लेने में बहुत देरी होगी और उनकी इम्प्लीमेंटेशन में भी प्रॉब्लम आएगी, बहुत ज़्यादा देरी होगी। And it is the earlier notion of power sharing, यानी एंशिएंट टाइम्स में एंड मिडिवल टाइम्स में पावर शेयरिंग के बारे में क्या कॉन्सेप्ट था या क्या मानना था लोगों का, ये रहा। But as time passed with the advent और एमरजेंस ऑफ डेमोक्रेसी, ये पावर शेयरिंग यानी जो अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर का जो कॉन्सेप्ट था वो चेंज हो गया। क्या चेंज हुआ, आइए देखते हैं हम लोग। With the emergence of democracy these notions have changed. These notions, कौन से these notions? पहला अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर की, दूसरा कि अगर पावर को हम डिस्पर्स करेंगे तो क्विक डिसीजन मेकिंग नहीं हो पाएगी और उनका इंप्लीमेंटेशन प्रॉपरली नहीं हो पाएगा। ये with the emergence of democracy ये जो नोशन है चेंज हो चुका है। यानी पहले अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर के बारे में बात की जाती थी, अब पावर शेयरिंग के बारे में बात की जाती है। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेसी का फंडामेंटल ही है पावर शेयरिंग। जैसे कि एक बहुत ही फेमस डेफिनेशन है, आप लोगों ने डेफिनेटली सुन रखा होगा कि अब्राहम लिंकन की है कि democracy is the rule of the people, for the people and by the people. Means democracy में people are source of the power, common people are source of the power. इसीलिए देखिए ना, जनरल इलेक्शंस में हम हम सारे मिलकर के जिसको चाहते हैं उसी को हम गवर्नमेंट बनाने के लिए पावर में लाते हैं, जिसको हम लोग चाहते हैं उसी को हम प्राइम मिनिस्टर बनाते हैं, राइट। आइए डिटेल में देखते हैं। So with the emergence of democracy क्या हुआ, these notions have changed with the emergence of democracy as one basic principle of democracy. Democracy का बेसिक प्रिंसिपल ही है people are the source of all political power. अब आप लोग कहेंगे कि सर कि लोग, how are the people source of all political power. अब देखिए इलेक्शंस में क्या होता है, चाहे पार्लियामेंट का इलेक्शंस हो चाहे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज का इलेक्शंस हो, उसमें क्या होता है, we ordinary people vote and decide करते हैं कि किसको हमें चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर बनाना है। जो पॉलिटिकल पार्टी हमारे लिए पब्लिक वेलफेयर के लिए काम करती है उसको हम वोट देते हैं, और जो रूलिंग पार्टी रही होती है अगर उसने अच्छा काम नहीं किया है तो हम उसे क्या करते हैं, हम उसे वोट नहीं देते और वो पॉलिटिकल पार्टी गवर्नमेंट को फॉर्म नहीं कर पाती है। इस तरीके से हमने देखा कि people are the source of all political power, यानी जनता जिसे चाहेगी वही प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर बनेगा। आइए दूसरा पॉइंट देखते हैं। In a democracy people rule themselves through institutions of self government. सबसे हम पहले समझेंगे कि ये इंस्टीट्यूशंस ऑफ सेल्फ गवर्नमेंट क्या होता है। इंस्टीट्यूशंस ऑफ सेल्फ गवर्नमेंट का मतलब होता है दोस्तों, देखिए रूरल एरियाज में पंचायत होती हैं। जो हमारे रूरल एरियाज के आ, साथी हैं, फ्रेंड्स हैं, वो जानते होंगे कि रूरल एरियाज में पंचायत होती हैं एंड जो अर्बन एरियाज में क्या होती हैं, म्यूनिसिपैलिटीज होती हैं, राइट। तो इसके थ्रू अगर हम देखें, जैसे सिटीज़ या टाउन्स में अगर आपको हाउस कंस्ट्रक्ट करना है तो आपको जो आपकी जो म्यूनिसिपैलिटी हो उससे पहले मैप पास कराना होता है, तभी अपना हाउस आप बिल्ड कर सकते हैं। सभी लोग इस चीज़ से परिचित होंगे। एंड ऐसा नहीं कि जो रूरल एरिया के स्टूडेंट्स हैं वो ही पंचायत के बारे में जानते हैं। हम लोगों ने ऑलरेडी सिक्स सेवन्थ क्लास में पंचायत एंड म्यूनिसिपैलिटीज़ के बारे में पढ़ रखा है, इसलिए हम सारे इस चीज़ से अवेयर हैं। तो इस तरीके से हो गया people rule themselves through institutions of self government, जिसमें पंचायत एंड म्यूनिसिपैलिटीज आ गई। वैसे भी देखिए लोग जनरल इलेक्शंस में जिस पॉलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी दिलाते हैं, राइट, वही पॉलिटिकल पार्टी तो गवर्नमेंट फॉर्म करती है। Ultimately people are the ultimate source of power. Next हम देखते हैं, in a good democratic government due respect, please ध्यान दीजिए, due respect is given to diverse groups, diverse groups and views that exist in a society. अब यहां पे हम बेल्जियम का एग्जांपल देख सकते हैं। बेल्जियम में हम लोगों ने देखा कि थ्री लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप्स होते हैं, डच, फ्रेंच एंड जर्मन। और इस डाइवर्सिटी को मेंटेन करने के लिए, यानी due respect is given to diverse groups and views, क्या क्या उन्होंने उन्होंने कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई। डच स्पीकिंग लोग चाहे वो बेल्जियम में कहीं भी हो, डच स्पीकिंग लोगों की अलग कम्युनिटी गवर्नमेंट होती है बेल्जियम में, फ्रेंच स्पीकिंग लोगों की अलग कम्युनिटी गवर्नमेंट होती है एंड जर्मन स्पीकिंग लोगों की अलग कम्युनिटी गवर्नमेंट होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि एक डच स्पीकिंग पर्सन की क्या प्रॉब्लम होती है, क्या इश्यूज होते हैं, क्या चैलेंजेस होते हैं, इसको एक डच स्पीकिंग अच्छे से समझ सकता है, या फ्रेंच स्पीकिंग लोगों की क्या क्या प्रॉब्लम है, इसको एक फ्रेंच स्पीकिंग पर्सन ही अच्छे से समझ सकता है। इसीलिए वहां पे कम्युनिटी गवर्नमेंट की अरेंजमेंट की गई और डाइवर्सिटी को एकोमोडेट किया गया ब्यूटीफुली। बट श्रीलंका में आप लोगों ने क्या देखा, सिन्हाला लोगों ने कहा नहीं नहीं, हम तो सिन्हालीज को ही ऑफिशियल लैंग्वेज बनाएंगे और बुद्धिज्म को ही प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि वहाँ के गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या थी कि बुद्धिज्म को स्टेट क्या करेगा, फॉस्टर करेगा और प्रमोट करेगा। उन्होंने डिसरिगार्ड किया टुवर्ड्स तमिल्स, तो क्या हुआ, सिविल वार हुआ, आप लोगों को पता ही है। नेक्स्ट हम देखते हैं, everyone has a voice in the shaping of public policies. इसको समझते हैं ये क्या होता है, shaping of the public policies. Basically जो कॉमन मैन है या ऑर्डिनरी पीपल है उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स है, राइट। कॉमन पीपल की क्या रिक्वायरमेंट्स है उसको कैसे समझा जाता है। बेसिकली जो पॉलिटिकल पार्टी लोगों की प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई कर लेती है और बोलती है कि हम इसे पूरा करेंगे, या जिस पॉलिटिकल पार्टी की जो आइडियोलॉजी होती है, जिस पॉलिटिकल पार्टी की आइडियोलॉजी लोगों को पसंद आती है, या जिस पॉलिटिकल पार्टी का जो मैनिफेस्टो होता है, बेसिकली आप लोग जानते हैं मैनिफेस्टो क्या होता है कि before elections political parties, different political parties अलग अलग प्रोमिसेस करती हैं कि हम आपको हॉस्पिटल्स बना देंगे, गुड स्कूल्स बना देंगे, you know, इस तरह के कई ढेर सारी प्रोमिसेस की जाती हैं। तो ये मैनिफेस्टो होते हैं। तो जिस पॉलिटिकल पार्टी की आइडियोलॉजी एंड मैनिफेस्टो लोगों को पसंद आता है, लोग उसी को वोट करते हैं। इस तरीके से लोग क्या करते हैं, अपनी वॉइस, अपनी राय देते हैं या अपनी सलाह देते हैं कि वो क्या चाहते हैं। इस तरीके से कॉमन मैन या ऑर्डिनरी पीपल अपने रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू अपने वॉइस को लेजिस्लेटिव असेंबलीज या पार्लियामेंट में एक्सप्रेस करता है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट हम देखेंगे, therefore it follows that in a democracy political power should be distributed among as many citizens, as many citizens as possible. क्यों होना चाहिए ऐसा? क्योंकि अगर डेमोक्रेसी में हर व्यक्ति को अपनी बात रखने का मौका मिलेगा, कैसे मिलता है अपनी बात रखने का मौका? हर व्यक्ति तो पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में जा नहीं सकता। ये थ्रू द वोट, हम वोट के थ्रू ही हम अपनी आवाज या हम अपनी राय हम रखते हैं कि हम किस तरह का, किस तरह की गवर्नमेंट चाहते हैं स्टेट में, किस तरह की गवर्नमेंट हम चाहते हैं सेंटर में। कीपिंग that in mind लोग उस पर्टिकुलर पार्टी को वोट देते हैं और फिर गवर्नमेंट बनती है। इस तरीके से लोग पावर शेयर करते हैं और अपनी ओपिनियन को एक्सप्रेस करते हैं। Now will move to the Next slide, and next slide talks about major forms of power sharing. So what are the major forms of power sharing? Power sharing, power sharing के मेनली फोर मेजर फॉर्म्स हैं। इसी पे फाइव मार्कर क्वेश्चन बनेगा। और इस पे आगे बढ़ने से पहले हम लोगों ने जो पिछली स्लाइड में अभी पढ़ा कि अर्लियर, एक बार देख लेते हैं हम लोगों ने पिछली स्लाइड में क्या पढ़ा। हम लोगों ने पिछली स्लाइड में पढ़ा कि earlier notion of power sharing, इस पे क्वेश्चन बनता है जो कि थ्री मार्कर हो सकता है, उसको देखना जरूरी है। हम लोगों ने देखा कि earlier notion of power sharing, earlier notion of power sharing and then with the emergence of क्या चेंजेस आए Power-Sharing के कॉन्सेप्ट को लेकर के, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। Explain what were the earlier notion of power sharing and how have they changed with the emergence of democracy. ये थ्री मार्कर क्वेश्चन आ सकता है। एक बार मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर रहा हूं, क्वेश्चन यह आ सकता है आपका थ्री मार्कर में, what were the earlier notions about power sharing and how have they changed with the emergence of democracy. ये थ्री मार्कर क्वेश्चन आ सकता है आपका। तो earlier form of power sharing क्या था, earlier notion of power sharing क्या था, ये हम लोगों ने वन टू थ्री पॉइंट्स में पढ़ लिए। And with the emergence of democracy how the notion of power sharing changed, ये भी हम लोगों ने फाइव पॉइंट्स में पढ़ लिया। तो फाइव पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। और ये, ये जो भी आ, बहुत ही अच्छे, ये आपके नोट्स का भी काम करेगा, आपको नोट्स बनाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आप इसी से भी पढ़ सकते हैं। इसलिए देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं या कीवर्ड्स हैं मैंने अलग-अलग कलर से उसे हाईलाइट किए हुए हैं। चलिए now will move to the next slide and next slide talks about major forms of power sharing. तो दोस्तों जैसा कि हम लोग जानते हैं कि major forms of power sharing कितने हैं, total four. There are four major forms of power sharing. तो पहला फॉर्म ऑफ Power-Sharing क्या है, first form of Power-Sharing है हमारा power is shared among, power is shared among different organs of the government. What are the different organs of the government? Government के डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं। Executive means prime minister, या president, legislature means parliament, law making body, and judiciary means supreme court, high court, या और भी सबऑर्डिनेट कोर्ट्स होती हैं, तो अभी केवल हम इतना समझते हैं, राइट। तो आइए देखते भी हैं। So major forms of major forms of power sharing. तो major form forms of power sharing कितने हैं? फोर। पहला हम लोगों ने पढ़ा कि power is shared among different organs of the government, number one. Number number two क्या है? नंबर टू है power is shared among governments and different governments at the different level. जैसे टॉप पे क्या हो गया? टॉप पे सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट्स होती हैं, उसके बाद लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स होते हैं जिसे हम पंचायत एंड म्यूनिसिपैलिटीज के नाम से जानते हैं। थर्ड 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 फॉर्म क्या हो गया? Power is shared among different social groups. And fourth क्या होता है? Fourth form of power sharing is power is shared among political parties, pressure groups and movements. आइए इसे देखते हैं, ब्रीफली देखते हैं, क्योंकि वन मार्कर में क्वेश्चन आ सकता है। What do we call power sharing arrangement among different organs of the government? जो पावर शेयरिंग का अरेंजमेंट होता है among different organs of the government, उसके लिए दूसरा टर्म क्या होता है, या what is the other name for the power sharing arrangement of power sharing arrangement among different organs of the government? It is also known as horizontal distribution of power. इसे horizontal distribution of power क्यों कहते हैं, हम उसको भी समझेंगे अभी। And it is also known as a system of checks and balances. तो ये one mark, keeping one marker in mind, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसके तीन नाम है basically. Power is shared, power is shared among different organs of the government. Different organs of the government क्या हो गया, जैसा कि हम लोगों ने पहले देखा, लेजिस्लेचर यानी पार्लियामेंट हो गया, एग्जीक्यूटिव यानी प्राइम मिनिस्टर हो गया, एंड जुडिशरी यानी सुप्रीम कोर्ट हो गया। And so this is also known as horizontal distribution of power. इसको हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर क्यों बोलते हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं। ये देखिए, इसको हम समझ, देखिए आप लोग मैथ्स में पढ़ते होंगे हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन, ये क्या हो गया, हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई, राइट। ये हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई हमारी, इससे हम समझते हैं। ये देखिए, ये हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई हमारी। इसको हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर क्यों बोलते हैं? क्योंकि देखिए, what are the three different forms of, what are the three different organs of the government, हम जानते हैं लेजिस्लेचर हो गई विच इज पार्लियामेंट, एग्जीक्यूटिव हो गई which is prime minister, and judiciary हो गई विच इज सुप्रीम कोर्ट। ये तीनों इक्वल हैं, तीनों का अपना एक ज्यूरिसडिक्शन है, न कोई छोटा है न कोई बड़ा है, राइट। तीनों इक्वल हैं, सबका अपना अलग-अलग, आ, ज्यूरिसडिक्शन है, यानी कार्य क्षेत्र बोल सकते हैं, एरिया है वो अब। और ये तीनों उस पर्टिकुलर एरिया में अपने अपने बॉस हैं, इसलिए इसको हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर के नाम से भी जानते हैं। और इसको system of checks and balances क्यों बोलते हैं? System of checks and balances इसलिए बोलते हैं कि अगर लेजिस्लेचर कोई ऐसा काम करता है जो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है, यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मेंशन है, या पब्लिक वेलफेयर के अगेंस्ट है, तो तुरंत सुप्रीम कोर्ट उसे मना कर देगा कि यू कांट डू दिस, इस तरह का लॉ कंट्री में नहीं बन सकता, राइट। या अगर एग्जीक्यूटिव इस तरह का कोई काम करता है जो पब्लिक इंटरेस्ट के अगेंस्ट है, तो तुरंत सुप्रीम कोर्ट उस चीज़ को मना कर देगा। और ये जो जुडिशरी है, जुडिशरी में जो चीफ जस्टिस होते हैं या जो अदर जजेस होते हैं, उनकी अपॉइंटमेंट क्या कौन करता है? एग्जीक्यूटिव करती है। सो बेसिकली चाहे लेजिस्लेचर हो, चाहे एग्जीक्यूटिव हो, चाहे जुडिशरी हो, तीनों एक दूसरे को चेक करते हैं, अनलिमिटेड पावर को इस्तेमाल नहीं करने देंगे, इसीलिए इसको system of checks and balances करते हैं। अभी हम लोग इसको डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड में, तो वहां पे हम इसे, अ, अच्छे से समझेंगे। अभी हम दूसरा second form of power sharing क्या है उसे समझते हैं। Now the second form of power sharing is governments at the different level. Governments at the different level is also known as vertical division of power. आइए इसे समझते हैं। अब देखिए आप लोग मैथ में पढ़ते होंगे, ये देखिए एक वर्टिकल लाइन हो गई, राइट। वर्टिकल लाइन में टॉप पे क्या है हमारा? टॉप पे है सेंट्रल गवर्नमेंट, मोदी जी वाली सेंट्रल गवर्नमेंट। देखिए उसमें लिखा भी है ना, गवर्नमेंट एट डिफरेंट लेवल्स। तो टॉप पे क्या हो गया? सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई। दूसरे नंबर पे क्या आते हैं? डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट्स होती हैं। तीसरे लेवल पे क्या आती है? अर्बन एरियाज में म्यूनिसिपैलिटीज होती हैं एंड रूरल, रूरल एरियाज में पंचायत होती हैं। तो म्यूनिसिपैलिटीज, इसको हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। अर्बन एरियाज में U for urban, urban areas में म्यूनिसिपैलिटीज होती हैं, M for municipality, and rural, R for rural, rural area में क्या होते हैं? पंचायत होते हैं, P for panchayat, right. So इस तरीके से हम देखते हैं governments at different levels, central government, state governments and लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स हम बोल सकते हैं। And this is also known as vertical division of power. तो वर्टिकल हो गया, vertical line, vertical division of power. And this is also termed as federal division of power. Federal division of power क्या होता है? फेडरल डिवीजन ऑफ पावर वो ऐसा सिस्टम होता है जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफाइड होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की क्या पावर्स एंड ड्यूटीज होंगी एंड स्टेट गवर्नमेंट की क्या पावर्स एंड ड्यूटीज होगी, राइट। तो इसमें भी वन मार्कर क्वेश्चन आ सकता है कि what is the other term for when power is shared, power sharing arrangements among governments and different governments at different levels is also known as federal division of power और also known as vertical division of power. ये वन मार्कर में आ सकता है, इसलिए आपको, आप लोगों को इसे ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट हम लोग करने वाले हैं third major form of power sharing, which is power is shared among different social groups. अब डिफरेंट सोशल ग्रुप्स कौन कौन से हो सकते हैं? डिफरेंट सोशल ग्रुप्स हो सकते हैं on the basis of language, जैसे बेल्जियम में हुआ French speaking, Dutch speaking and German speaking, right. And Sri Lanka में आपने देखा Sinhala speaking and Tamil Tamil speaking. ये जो डिफरेंट सोशल ग्रुप्स होते हैं इनके बीच भी पावर शेयर किया जाता है सो that वो सारे सोशल ग्रुप्स अपने आप को वैल्यूएबल फील करें। और ये जो सोशल ग्रुप्स होते हैं वो on the basis of language हो सकते हैं, on the basis of religion हो सकते हैं, on the basis of culture हो सकते हैं, राइट। नाउ नेक्स्ट और लास्ट जो हमारा major form of power sharing है, that is power is shared among political parties, pressure groups and movements. अब आप लोग कहेंगे sir power sharing political parties के बीच में कैसे होता है? अगर हम लोग ध्यान दें तो पिछले कुछ दशकों से, फॉर लास्ट फ्यू डिकेड्स, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिलती है इलेक्शंस में। मोदी जी का छोड़ दो, 2000 से पहले की बात कर रहा हूँ, 2014 से पहले की बात कर रहा हूँ, 2014 से पहले क्या होता था, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिलती थी। तो लोगों ने क्या किया, अलायंसेस बना दिए थे। अलायंसेज, इसमें से दो बहुत ही फेमस अलायंसेज हैं, आप लोगों ने न्यूज़ अगर ध्यान से सुनी होगी तो डेफिनेटली इस टर्म को सुना होगा, NDA, NDA National Democratic Alliance and UPA. UPA की, यूपीए की लीडर कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है? कांग्रेस। और एनडीए, एनडीए का जो अलायंस है उसका लीडर कौन है, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है? बीजेपी, राइट। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज क्या करती हैं, वो इलेक्शन से पहले ही अलायंस बना लेती हैं कि चलो हम सारे मिलकर के इलेक्शंस कॉन्टेस्ट करेंगे और जब इलेक्शन में विन करेंगे then हम कोalition गवर्नमेंट बनाएंगे, राइट। क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी की you know इससे फायदा हो जाता है पॉलिटिकल पार्टीज का, क्योंकि अकेले उनको मेजोरिटी नहीं मिल पाती है, राइट। दूसरा, आप लोग कहेंगे कि सर ये प्रेशर ग्रुप्स में कैसे, प्रेशर ग्रुप्स में कैसे पावर शेयर किया जाता है। आप लोगों ने न्यूज़ में जरूर सुना होगा कि आज बैंक एम्प्लॉयज़ की हड़ताल है या रेलवे एम्प्लॉयज़ की हड़ताल है, राइट। तो ये जो बैंक एम्प्लॉयज़ हुए या रेलवे एम्प्लॉयज़ हुए या ट्रेडर्स एसोसिएशन हो या टीचर्स एसोसिएशन हो या डॉक्टर्स की हड़ताल है, तो इनकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं पॉलिटिकल पार्टीज अच्छे से समझती हैं और बिफोर इलेक्शन से प्रॉमिस करती हैं कि डॉक्टर्स की जो प्रॉब्लम है या रेलवे एम्प्लॉयज़ की जो प्रॉब्लम है या टीचर्स की जो प्रॉब्लम है हम उसको सॉल्व करेंगे, राइट। और इसीलिए ये जो इंटरेस्ट ग्रुप्स होते हैं, जैसे चाहे डॉक्टर्स का एसोसिएशन हो गया, चाहे टीचर्स का एसोसिएशन हो गया, चाहे बैंक एम्प्लॉयज़ का एसोसिएशन हो गया, ये लोग वोट देते हैं। जो पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी प्रॉमिस करती है कि हम आपकी प्रॉब्लम को दूर करेंगे तो उसको वोट देते हैं। और जब वो पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी जिसने प्रॉमिस किया था कि हम आपकी प्रॉब्लम को दूर करें, जब वो पावर में आती है तो ये प्रेशर ग्रुप्स उन पर दबाव डाल के अपना काम, बिकॉज ऑलरेडी उन्होंने प्रॉमिस किया है, तो इस तरीके से वो अपने काम को कराते हैं। इस तरीके से वो पावर शेयरिंग करते हैं। जरूर नहीं कि वो डायरेक्टली गवर्नमेंट में ही पार्टिसिपेट करें, मिनिस्टर बने, वो आ, उनको पता है कि उस पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी को पता है कि अगर इनके काम को नहीं किया गया तो यू नो अच्छी बात नहीं होगी, मीन्स पीस मेंटेन नहीं रह पाएगी। जो भी प्रॉमिस किए गए हैं ड्यूरिंग इलेक्शन उसे फुलफिल करना होता है। उसके बाद तो ये हो गया हमारा major forms of power sharing. Next video में हम लोग इसे डिटेल में पढ़ेंगे, ये जो major forms of power sharing है उसको डिटेल में पढ़ेंगे as a five marker and उसे अच्छे से समझेंगे। Thank you so much.